नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace Garden चैनल पर। तो दोस्तों, कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिन्हें हम एक बार अगर अपने गार्डन में लगा लेते हैं तो फिर वो प्लांट हमारे गार्डन से कभी भी जाने का नाम नहीं लेते हैं। तो दोस्तों, उनमें से एक प्लांट है सुंदर सा फ्लावरिंग प्लांट जिसका कि नाम है गलाडिया। तो ये प्लांट ऐसा है, इस प्लांट को अगर हम एक बार अपने गार्डन में ऐड कर लेते हैं तो ये फिर कई सालों तक हमारे गार्डन में बना रहता है। क्योंकि दोस्तों, इसके जो है सीड तैयार हो जाते हैं और फिर वो अपने आप ही झड़ते रहते हैं थोड़ी सी हवा आने पर भी, और वहाँ फिर नए नए प्लांट निकल आते हैं। इस तरह से प्लांट हमारा ख़राब भी नहीं होता है, उससे पहले ही हमारे गार्डन में और भी प्लांट बन जाते हैं। तो दोस्तों, हमारे इस प्लांट में आप देख सकते हैं कितने सारे ये सीड पॉड जो है रेडी हो रहे हैं। तो हमने इनको हटाया नहीं है। तो जैसे ही ये सूखते रहते हैं तो ये नीचे पॉट में ही इनके जो है सीड गिरते रहते हैं और इस तरह से नए नए फ्लावर भी बनते रहते हैं। तो दोस्तों, गलाडिया का जो है फ्लावर कई रंगों में आता है और इसमें सिंगल पेटल, मल्टी पेटल कई तरह के फ्लावर आते हैं और बिल्कुल ये परमानेंट प्लांट होता है। इस प्लांट को लगाने के लिए वेल ड्रेन सॉइल की ज़रूरत होती है। और दोस्तों, इस प्लांट को जब भी लगाएं आठ, दस या बारह इंच के गमले में ही लगाएं, क्योंकि इस प्लांट में जो है बेबी प्लांट भी ग्रो होते रहते हैं, मतलब जैसे सीड डलते रहते हैं और फिर छोटे-छोटे प्लांट ग्रो होते रहते हैं। और दोस्तों, ये प्लांट बहुत ही सुंदर परमानेंट प्लांट होता है और इसमें पूरा साल ही फ्लावर आते रहते हैं। समर सीजन में तो इसमें फूल आते ही हैं, विंटर सीजन में भी इसमें फ्लावर आते हैं, लेकिन थोड़े से कम आते हैं जब ज़्यादा सर्दियाँ पड़ती हैं, जैसे दिसंबर और जनवरी के महीने में। तो दोस्तों, इस प्लांट को बिल्कुल आप सीड से ईज़िली ही ग्रो कर सकते हैं, या फिर एक प्लांट आप नर्सरी से ले आएँ, फिर कभी भी आपको ये प्लांट लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें ढेरों सीड बनते रहते हैं और फिर वो अपने आप ही गिरते रहते हैं और प्लांट तैयार होते रहते हैं। तो दोस्तों, गलाडिया का प्लांट बहुत सुंदर परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है। एक बार लगाने के बाद में कई सालों तक हमारे गार्डन में बना ही रहता है। और दोस्तों, ये प्लांट कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। तो इसकी कटिंग लगाने के लिए आपको ऊपर से जैसे ढाई से तीन इंच की कटिंग लेनी है और उसको सैंडी सॉइल में अगर आप ग्रो कर दोगे तो ईज़िली 10 से 15 दिन में ही इसकी जो है कटिंग चल पड़ती है, रूट्स बन जाती है। तो दोस्तों, अगर इस प्लांट में पानी की बात करें तो पानी हमें तभी डालना है जब मिट्टी की ऊपर की लेयर सूख जाए, उसी के बाद तो प्लांट में ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। और दोस्तों, कई बार इस प्लांट में जो है पेस्ट का अटैक भी हो जाता है, ब्लैक कलर के छोटे-छोटे कीड़े लग जाते हैं। तो आप इस प्लांट में जैसे कि सभी पौधों में आठ से दस दिन में नीम ऑयल का स्प्रे करते हैं, तो इस प्लांट में भी रेगुलर नीम ऑयल का स्प्रे करते रहेंगे तो हमारा प्लांट बिल्कुल ग्रीन बना रहेगा, साफ सुथरा। और फ्लावर तो आप देख ही रहे हैं कितने सारे आ रहे हैं और कलियां भी कितनी आ रही हैं और सीड पॉड भी बहुत सारे बने हुए हैं। और दोस्तों, इस प्लांट को आप जो है समर सीजन में ऐसी जगह रखें जहां इसके ऊपर या तो छन के धूप आए या फिर आ, ऐसी जगह रखें जहां इसके ऊपर सुबह शाम की एक से डेढ़ घंटे की धूप आए। तो गर्मियों में जब ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो ये प्लांट भी ख़राब हो सकता है। और दोस्तों, बरसात के मौसम में भी इस प्लांट को बिल्कुल हमें बचाना पड़ता है। जब ज़्यादा बरसातें पड़ती हैं, लगातार सात से आठ दिनों तक बरसात पड़ती है और इसकी सॉइल में पानी जमा हो जाता है तो उस समय भी ये प्लांट ख़राब हो सकता है। तो बरसातों के टाइम भी इसके जो है पॉट को हमें चेक करते रहना है कि इसमें पानी तो नहीं भरा है। और दोस्तों, विंटर सीजन में आप इस प्लांट को फुल सनलाइट में रख सकते हैं। विंटर सीजन में ये प्लांट फुल सनलाइट में ईज़िली ही चल जाता है। और ये प्लांट जो है हमारे गार्डन में सेल्फ सीडलिंग से ग्रो हुआ है। ना तो हम इस प्लांट का सीड लेके आए थे और ना ही हम इसका जो है प्लांट लेके आए थे। तो शायद जो है हम पौधों में गोबर खाद डालते हैं तो उसी में ये इसका सीड आ गया था और तब फिर ये ग्रो हो गया था। और इसी से ही अब हमारे पास galadia के कई प्लांट बन रहे हैं और ऐसे ही प्लांट बनते जाते हैं तो हम उन्हें अलग कर कर के लगाते जाते हैं।
तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने galadia के प्लांट को अपने गार्डन में ऐड नहीं किया है तो अभी भी आप इसको कर सकते हैं। आप इस वक्त सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि ये मौसम बहुत बढ़िया चल रहा है और अब तो सभी जगह लगभग ठंडा मौसम हो रहा है और बरसातें भी लगातार हो रही हैं। तो बारिश के पानी में सीड बहुत ही जल्दी ईज़िली ग्रो हो जाते हैं, या फिर आप इसका तैयार प्लांट नर्सरी से भी लाके अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, या किसी के घर में इस तरह का प्लांट लगा हुआ है तो वहाँ से सीड ले आएँ या फिर दो चार कटिंग काट के ले आएँ और फिर उसको लगा दें तो बहुत ही जल्दी इसकी कटिंग भी चल जाएगी। और दोस्तों, नर्सरी के ऊपर इस प्लांट का प्राइस जो है बीस से तीस रुपए में ईज़िली ही आपको मिल जाता है। और कई कलर में ये मतलब कई कलर के इसमें फ्लावर आते हैं। बहुत सुंदर परमानेंट प्लांट होता है। एक बार लगाने के बाद में सालों साल हमारे गार्डन में बना ही रहता है। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।